कि आप ने जो बुंदेल खंड में कॉंग्रेस मजबूत थी और जिस तरह आपने कॉंग्रेस को विवस्थित कर रखा है अब उससे कॉंग्रेस कमजोर हुई है आप हमसे न पूछ के जो कॉंग्रेस में जिनको 26 वोट एक बूत पर मिलता है कॉंग्रेस उनको बढ़ाना चाह नमस्कार मैं हूँ सौरब दिवेदी आप ललन टॉप की चुनावी यात्रा देख रहे हैं जो फिलवक्त उत्तर प्रदेश की जालोंजिले में हैं आप जो ललन टॉप के पुराने दर्शक हैं वो जानते हैं कि ये कवरिज मेरे लिए खास है क्योंकि हर पत्रकार ये परत्याशी विनोद चतुरवेदी जो कालपी विधान सभा से चुनाव लड़ रहे हैं और इससे पहले पुराई विधान सभा जो उन दिनों सुरक्षित नहीं होती थी उससे विधायक रह चुके हैं कॉंग्रेस के टिकट पर विनोद चतुरवेदी जी पहला सवाल यही ह तमाम जिंदगी आपने कॉंग्रेस का जंडा ढोया और मैं यह तो नहीं कहूंगा कि अगर मेरी याददाश सही गवाई दे रही हो कि मैं तब पैदा भी नहीं हुआ था जब आप मेरे ख्याल से यूद कॉंग्रेस के जलाद्यक्ष बनेते कौन सा साल था मैं बना था यू सिक्स के बाद कि आपने पंजा छोड़ दिया प्रियंका गांधी तो जगे जगे घूम के कह रही है लड़की हूं लड़ सकती हूं तो क्या बज़र के लड़ने कुझाश नी बन रही थी नहीं ऐसा नहीं था जो हमारा राश्टी नितरत है वो गुमराय है वो राजनेतिक जो है सोच नहीं है अब वो सिर्फ उनकी सोच है मैनेजमेंट की कि जो उनके सलायकार उनको सलाय देते हैं हम लोगों ने जो सलाय दी हमेशा कि आप उस रास्ते पर चलिए जिससे पार्टी मजबूत हो वो बातें तो अच्छी करते हैं लेकिन इंप्लीमेंट अच्छा नह ने लगा तो उन्होंने बागी तेवर अपना लिये नहीं कभी हमने कभ ये की बाते ही नहीं सोची क्योंकि हम सोतंता संग्राम सैनानी के लड़के थे हम अगर चायते तो पहले भी हम दल बदल के जा सकते थे लेकिन जब हमने ये सोचा कि इनके मन में ये है कि हमने पूरा जीवन दिया पार्टी के लिए और ये समझ रहे कि हम भार हैं इसलिए हमने हमारी विचारधारा माननी अखलेज जी जो युवा हमारे मुखमंती रहे हैं और अब होने वाले हैं उनके जो विचार उनका जो विकास का एजेंडा और उनका जो नोज़वानों किसानों के लि यहां के मुखमंती जी सिर्फ एक ही उनका नारा था ठोको या बॉल्डोजर चलाओ तब हमनों एक बियान दिया था माननी अखलेज जी ने कहा था कि सुदामा की रक्षा कृष्णी करेगा तो हमको प्रभाबित हुए हो हम और हमको लगा कि जैसे जिस तरह की घटनाएं य रही थी उससे निश्चित था कि हम हमारा समाज उद्देलित था हम लोग भी बहुत ज्यादा अपने को दुखी मैसूश कर रहे अच्छा ये बताइए आप इतने बरस रहे कई लोग कहते हैं कि आपके आपका जो मेहमान घर है ड्रॉइंग रूम है उसमें आज भी कॉंग चोडने का फैसला किया तो राहुल गांधी प्रियंका गांधी या जो और पुराने बुजर्ग नेता हैं उन्होंने कोई संपर्क नहीं किया आपसे नहीं हम तो उनसे लाश्ट मीटिंग में ही हम बोले थे कि आप ने जो बुंदेल खंड में कॉंग्रेस मजबूत थी और जिस तरह आपने कॉंग्रेस को बिवस्थित कर रखा है अब उससे कॉंग्रेस कमजोर हुई है और आप हमारी बातों को मानना नहीं चाहेते और भी लोग हमारे साथ पूरी कॉंग्रेस की जो लीडर दे के समझा सकें कौन सी ऐसी गटना है रही जैसे हमारे यहां जिन बना दिया पहले वहां आल इंडिया में उपाध्यक बनाया हर तो हम लोग जीवन भर तपस्या किये आप हमसे न पूछ के जो कॉंग्रेस में जिनको 26 बोट एक बूट पर मिलता है कॉंग्रेस उनको बढ़ाना चाहती जो 50,000 बोट खुद ला रहा है अपनी दंपे जो एम इसलिए पार्टी में यह सब हुआ नहीं जगड़ा बिल्कुल नहीं था शैद्धानतिक बात थी आप अगर किसी चीज़ पर काम करते हैं आप मेहनत करते हैं और आपको हटा के किसी और को स्रे दिया जाए तो स्वबाबिक है मन उस प्रविर्टी हमारी ही है यह स्वबाब है और पार्टी को रसातल में ले ही जाना है तो हम लोगों ने विचार किया कि समान विचारदारा की पार्टी के साथ अपने को समाहित करते हुगे समासेवा करेंगे अच्छा पर यह बताईए कई लोगों की यह उत्सुकता होती है विनो चित्रवेदी जी कि जब एक बड भी चाहते हैं कि आप सपाई हो जाओ क्या सत्य है बिलकुल सही है यह एकदम सत्य है नेता जी हमको बहुत इसने करते थे और नेता जी जब हम कांग्रेस के जिलाध्यक्ष रहे तो नेता जी जब जब मुखमंत्री हुए उनने लगातार हमको सुरक्षा में गनर दिया जब हम चुकि हमारे पिताजी सोतंता संग्राम सहनानी थे और उनकी उम्र उस टाइम नाइनटी सिक्स यर थी तो हमने जब नेताजी से यह कहा कि अभी पिताजी है इसलिए मैं उनकी विचार धारा का सम्मान करते हुए मैं हिर्दे से तो आपके साथ हूँ लेकिन पार्टी में हमना से पिताजी के रहते नहीं बदलूँगा जाने हिर्दे कि बात कर रहा है कई लोग कह रहे हैं कि आपके साथ नहीं है बहुत विरोध कर रहे हैं यहां चीडामपाल को टिकट दिया गया जो बहुत पहले बसपा से विधायक रहे हैं यहां तीन बार 91 96 और 91 93 96 में है फि पार्टी का जिलाद्याट किसी और की पैरवी कर रहे थे। सही बात है किया। नहीं हम लगता। ऐसा हम को कभी महसूस नहीं हुआ। हमने जब से पार्टी जॉइन की। जिलाद्यागी ने बराबर सम्मान और जो भी काम संगठन के थे। उस पर बराबर हमने सयोग किया, उनने हमसे विचार बेमर्ज किया, तो ये तो सिर्फ मंगरंत लोग कहते हैं, कुछ भी कह सकते हैं, राजनीत में अरोप प्रत्यारोप लगाना बहुत सरन काम है, होता कुछ है, दिखता कुछ है, नहीं, अदेख जी, हमारे संगतन को नौन ह क्योंकि हम जब चोटे सिंग से आज बात कर रहे थे, तो उनसे भी हमने यही पूछा, कि आप निशाद पार्टी के सिंबल पर लड़ रहे हैं, तो बाजपा का कारडर कितना सयोग कर रहा है, एक चीछ बताइए, हमसे कई लोगों ने कहा कि बिनोच चत्रवेदी का चुना समाज ने बोट दिया, कॉंग्रेस में भी जब हम जीते, तब भी सर्व समाज ने हमें बोट दिया था, आज भी हम कालपी विदान सवा में लड़ रहे हैं, तो कोई ऐसा वर्ग नहीं है, जो हमें बोट ना दे रहा हूँ, सभी इस समाज के लोग हमको बोट दे रहे हैं, एक चीज और बता दीजेए, आखरी सवाल है, बिनो चत्रवेदी बिधायक बने पुरही से, फिर दोचनो लड़े जाके मादोगल में, अब आए कालपी में, मादोगल क्यों चोड़ना पड़ा हमको, मैं अठारा बरस तक जिला ध्यक रहा कांग्रेस का, तो पूरे जन्प पराया, उसका अगर कोई दर्द होगा, तो मैंने उसकी मदद की, तो उस विचारदारा से मेरे मन में कभी, पहले मैं आपको सत्ता बताऊं, मैं दो हजार बारा का चुनाव यहीं से लड़ना चाहता था, कालपी से, क्योंकि मैं सिटिंग बिधायक थे, और रही से सरक्षि आई, जो मैं वहाँ जो है, हमारा एक चैर्मेन रहा, नगरपालका का कौँच का सोक सुकला, उसका बड़ा वो था बेवार था, और दूसी बात बड़ा मिला था, वो दुनिया में नहीं रहा, उसकी हत्या हो गई, तो उनके परिवार ने और बहुत से मेरे कॉंग्रेस के स साथियों ने कहा कि नहीं, आप यहां से चुनाव लड़ा है, मादोगर से, उन परिस्तितियों में मादोगर से चुनाव लड़ा है, आच्छा है, का जाता है कि कॉंग्रेस के एक बड़े कदावर नेता हुए है, जनारदन दुवेदी वो आपको बड़ा इसने करते थे, जनारदन दुवेदी ने भी ने रोका को कॉंग्रेस में बने रहने के लिए, नहीं, दुवेदी जी ने, मुझको हमेशा ये बिलकुल सही है, कि उनका मुझ पर हमेशा बड़े भाई जैसा सनेरा, और उन्होंने हमेशा अच्छी सडाय दी है, लेकिन वो ये, उनकी विच थीपाबाद मैं प्रेस को रिलीज किया था, 17 मैं उन्होंने छोड़ा, वो 14 से छोड़ना चाहते थे, कि मैंने बहुत सेवा कर ली, 45 साल पार्टी की, तो उन्होंने और कहीं गई भी नहीं है, वो अपनी खाली लिखने पढ़ने का और विचार जो उनका प्रोफेसर थे, उस तरह का काम करते हैं, किसी धल में नहीं गए हैं, लेकिन मुझे उन्होंने ये कहा कि देखी कि अब तो अपनी जो समान विचार धारा है, जब ये लोग नहीं सुनना चाहते हैं, नहीं बात समझना चाहते हैं, तो वाई अगर जो सेष जीवन है, तो अपनी समान विचा तो कुछ विचारधारा ऐसी बनी और इसलिए मैंने मानी अखलेजी की नेतरुत में काम करने का नहीं नहीं है तो राष्टी नेतरुत को सब पता है और उनका संदेश ही भाई हमारे यहां हो गई थे वो इसके पहले हो यात्रा पर आई थे तो कालपी हो गई थे और वहां गए नहीं थे वो इसलिए उन्होंने सोचा के कालपी हम हो ही आए हैं और मादोगर से पूरे तीनों विधान सबाँ को संदेश देंगे ऐसा कुछ नहीं इसी विचारधारा थे उनने मादोगर में की मुकाबला किससे है आपका बसपा के चुननापाल से निशाद पार्टी के छोटे सिंग से या कॉंगरेस की उमा कांती सिंग से हमारा मुकाबला ही नहीं है अच्छा जी अब तो बिल्कु विनर हैं हमारा मुकाबला ही नहीं है अब जे तो जब बोट खोलेंगे तब पता लगेगा लोगों को चालिए आप सुन रहे थे समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी विनोच चतुरवेदी को काल्पी एक दिल्चस्प इदानसभा है कोई कह रहा है चतुश कोणी मुकाबला है ब पहुंचाता रहेगा ललंटा शुक्रिया